जय हिंद, मैं महेंद्र कुमार। दोस्तों, मध्य प्रदेश में बहुत ही दुखद घटना हुआ है। गौ हत्या के शक में दो लोगों को दंगाई दलों के लोगों ने हत्या कर दी। अब ये कौन दो लोग हैं जिनको हत्या हुई है, इसके बारे में पूरा डिटेल में देखते हैं कि मध्य प्रदेश के सिवनी जिले में गौ तस्करी के शक में उग्र लोगों ने दो आदिवासियों को पीट पीट कर हत्या कर दी। वही एक आदिवासी घायल है। इस घटना के विरोध में ग्रामीण सड़क पर उतर आए और उन्होंने राष्ट्रीय राजमार्ग क्रमांक 44 पर जाम लगा दिया। कई किलोमीटर दोनों ओर वाहनों की कतारें लगी रही। तो ये घटना है और आदिवासियों को पीट पीट के मार दिया गौ हत्या के शक में। और मध्य प्रदेश की ये घटना है। मध्य प्रदेश वही मध्य प्रदेश जहां पर मामा की सरकार चल रही है, शिवराज सिंह चौहान की, जो मध्य प्रदेश में लोग उनको मामा जी कहते हैं। पूरा डिटेल में इसका रिपोर्ट देखते हैं। आप ये तस्वीर में जो घटना देख रहे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तस्वीर में यह हॉस्पिटल की तस्वीर है और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कैसे ये पड़े हुए हैं, जो दो लोगों की डेथ हो गया है और एक घायल हो गया है। और मामला देखिए कैसा है कि आदिवासी लोगों को गौ तस्करी के शक में यदि कोई अपना गाय पाल ले रहा है तो उसमें भी शक हो जा रहा है। The wire के मुताबिक पूरा माफ कीजिए, एबीपी लाइव के मुताबिक ये जो घटना हुआ है, एबीपी लाइव बता रहा है कि सिवनी में गौ तस्करी के शक में दो आदिवासियों को पीट पीट कर हत्या, कांग्रेस ने उच्च स्तरीय जांच की मांग की। और आगे पूरा डिटेल में जो मिल रहा है, इसमें मिल रहा है कि मध्य प्रदेश के सिवनी जिले में गौ तस्करी के शक में उग्र लोगों ने दो आदिवासियों को पीट पीट कर हत्या कर दी। आखिर ये उग्र लोग कौन है? गौ रक्षक दल के लोग हैं कि आरएसएस के लोग हैं कि बजरंग दल के लोग हैं कि विश्व हिंदू परिषद के लोग हैं? क्योंकि उग्र लोग तो यही हैं कि इन्हीं को ज्यादा शक होता है। पूरा मामला में हम जो देखते हैं इसमें आगे क्या बोल रही है, इस घटना के विरोध में सड़क पर उतर कर आए और उन्होंने राजमार्ग क्रमांक 44 को जाम लगा दिया। कई किलोमीटर दोनों ओर वाहनों की कतार लग गई। इस मामले पर कांग्रेस का आरोप है कि इस हत्याकांड में बजरंग दल के लोग शामिल हैं। इसमें कोई कहने का दो राय नहीं है कि बजरंग दल के लोग इसमें शामिल हैं या नहीं। आरएसएस, बजरंग दल और बीएचपी, इस देश में जो भी दंगा होता है ये लोग कहीं न कहीं उसमें शामिल होते हैं और जगह जगह लोगों को उकसाते हैं और दंगा भड़काते हैं। आगे देखिए क्या बोलता है एबीपी लाइव। कई किलोमीटर तक लगी वाहनों की कतार। मिली जानकारी के अनुसार कुरई थाना क्षेत्र के सिमरिया गांव में एक घर में गौ हत्या कर मांस निकाले जाने की सूचना मिली। इस पर लोग वहां पहुंचे और जिन पर शक था उसे मार पीट शुरू कर दी।
इस मारपीट में 2 की मौत हो गई जबकि एक घायल है। इसके बाद मंगलवार की सुबह जब आदिवासी समुदाय को इस घटना की जानकारी मिली तो उन्होंने राष्ट्रीय राजमार्ग 44 पर आकर चक्का जाम कर दिया। कुरई से कांग्रेस विधायक अर्जुन मकोड़िया सहित अनेक लोग मौके पर पहुंच गए और उन्होंने जाम लगा दिया। सड़क के दोनों ओर कई किलोमीटर लंबी वाहनों की कतार लगी। प्रशासन लोगों को समझाया, मगर भीड़ की मांग है कि पीड़ित परिवार को नौकरी के अलावा 1 करोड़ रुपए का मुआवजा दिया जाए। बताइए कि वो अपने घर में बेचारे, वो आदिवासी अपने घर में रह रहे थे, सो रहे थे, या सुबह का टाइम था, इसमें दिया है कि उनको सूचना मिलती है कि वहां पर गौ हत्या हो गई है और उसका मांस लोग लेके जा रहे हैं, और न मांस मिला न गौ हत्या मिला। और उन्होंने क्या कर दिया, लोगों ने वहां पर ये दंगाई दल के लोग वहां पहुंच गए और वहां पहुंच करके चारों तरफ से उसका घर घेर लेते हैं और घेरने के बाद उसको मारना शुरू कर देते हैं और इतना मारते हैं कि 2 लोग वहीं पर मृत्यु हो जाती है। मतलब जिसको मर्जी मारना हो मार दो। इस देश में ऐसी हालत है कि आप 200 की संख्या में इकट्ठा हो जाओ, शोर मचा दो कि ये तो गौ हत्या कर दिया था, इसने गाय का गोश्त लिया था, मीट लिया था, और उसको घेर के मार दो, उस पर कुछ कार्रवाई नहीं होने वाली नहीं है क्योंकि पुलिस दिखाएगी कि इसमें बहुत सारे लोग इकट्ठा थे, हम किस पे कार्रवाई कर। तो ये कि ये बहुत बड़ा ये जो आरएसएस, बजरंग दल और बीएचपी और इसके सहयोगी दलों का एक बहुत बड़ा ये सुनियोजित ढंग से एक ट्रेंड चल रहा है लोगों का इस देश में लोगों की हत्या करने की, खत्म करने की, कि इकट्ठा हो जाओ 200-500 की संख्या में, जिसको मर्जी मार दो, और धर्म और मंदिर और भगवान और गाय की हत्या, इन सब तमाम उनके ऊपर आरोप, झूठा आरोप लगाओ और हत्या करो, खत्म करो, कुछ होने वाला नहीं है। तो इस पर आगे जो है बजरंग दल की इसमें बता रहे हैं कि कांग्रेस ने बजरंग दल पर लगाया आरोप। कांग्रेस का आरोप है कि सिवनी जिले में बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने 2 आदिवासी को पीट पीट कर हत्या की एवं एक युवक की हालत अभी भी गंभीर बनी हुई। कांग्रेस के विधायक अर्जुन सिंह मकोड़िया धरने पर बैठे और बोले, शिवराज जी ये जंगल राज नहीं है तो क्या है। हकीकत बात है कि शिवराज सिंह चौहान जो मध्य प्रदेश के मामा बनते हैं, वहां पर उन्होंने बुलडोजर मामा के नाम से उन्हें लोगों ने बताना शुरू कर दिया है। अब इन आदिवासियों की जिनकी जान चली गई है तो उनका क्या होगा? उन लोगों को क्या फांसी नहीं मिलेगी कि जिन लोगों ने इनकी हत्या करी है? घटना पर पूर्व सीएम कमलनाथ ने क्या कहा? वहीं कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ ने कहा, सिवनी जिले के आदिवासी ब्लॉक कुरई में 2 आदिवासी युवकों की निर्मम हत्या किए जाने के बेहद दुखद जानकारी मिली। इस घटना में एक आदिवासी युवक गंभीर रूप से घायल। परिवारजनों व क्षेत्रीय ग्रामीण जनों का द्वारा आरोप कि बजरंग दल से जुड़े होने की बात कही जा रही है। जुड़े होने की बात नहीं है, साफ जाहिर है वो उन्हीं के लोग हैं। कमलनाथ ने सरकार से मांग की इस घटना की उच्च स्तरीय जांच की घोषणा कर दोषियों पर कड़ी कार्रवाई करें।
की जाए, पीड़ित परिवार को हर संभव मदद की जाए, घायल युवक के सरकारी खर्च पर इलाज की संपूर्ण व्यवस्था हो। तो इस तरीके की घटनाएं आ रही हैं। देश में अजीब सा माहौल बन चुका है 2014 से, बहुत बुरा हाल है। कब किसको भीड़ में भीड़ कब किसे मार डालेगी इसका कुछ अता पता नहीं है। और भी देखते हैं तो इस तरीके न्यूज नेशन ने भी इस मैटर को उसने भी पब्लिश किया ऑनलाइन अपने पोर्टल पर। साफ साफ इसमें इसने भी न्यूज नेशन ने भी बोला है कि सिवनी में गौ तस्करी के शक में दो आदिवासियों को पीट पीट कर हत्या। तो आदिवासियों के प्रति हमेशा से जो विश्व हिंदू परिषद, आरएसएस और बजरंग दल और इनके तमाम सहयोगी दलों का हमेशा से जो है इनका रवैया रहा है, आदिवासी विरोधी रवैया रहा है, क्रिश्चियन विरोधी रवैया रहा है, मुस्लिम विरोधी रवैया रहा है, दलित विरोधी रवैया रहा है इनका। तो इस पर सरकार को इस भीड़ तंत्र के द्वारा जो हत्याएं हो रही हैं हमारे देश में, भारत देश में, इसमें मोदी जी को और प्रदेश के राज्य सरकारों को जरूर कुछ न कुछ एक कठोर कानून बनाना चाहिए ताकि गरीब और कमजोर लोग जो हैं उनकी इस तरीके से भीड़ हत्या ना कर सके। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाला हर एक न्यूज अपडेट आपको मिलता रहे। तो मिलता हूं एक और नए खबर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।